हेलो दोस्तों, welcome to my channel. इस वीडियो में हम और बात करने वाले हैं Stokes theorem पे। If F F vector function है three y i cap minus x z j cap plus y z square k cap and S is the surface of the paraboloid two z equals to x square plus y square bounded by z equals to two, so that by Stokes theorem that del curl of F dot D S equals to minus twenty pi, यानी इसका जो आंसर आएगा कितना आना चाहिए, माइनस ट्वेंटी पाई आना चाहिए। ये Stokes theorem से हमें क्या करना, वेरीफाई करना है। तो Stokes theorem क्या कहती है, Stokes theorem कहती है अगर कोई भी क्लोज सरफेस है, क्लोज कर्व है, then F dot D L जो होता है किसके इक्वल होता है, curl of F dot D S के। ठीक है, तो हम इस वाले पार्ट से लेकर चलते हैं। हम क्या करेंगे, माइनस ट्वेंटी पाई प्रूफ कर देंगे। तो एफ डॉट डी एल निकालो, एफ डॉट डी एल कितना हो जाएगा, एफ की value three y i cap x z j cap y z square k cap, इसके साथ डॉट प्रोडक्ट किसका, डी एल। डी एल क्या लिखो, d x i cap d y j cap और डी जेड के कैप। ठीक है, ये अभी हम जो लिमिट होगी अभी उसको सरफेस के थ्रू फाइंड करेंगे। पहले इसको हम इतना कर देते हैं, तो ये हो जाएगा three y d x minus x z d y और y z square k cap, sorry ये डी जेड, इतना आ गया। अब हमें चाहिए क्या, इसके इसको जो सरफेस आ गई उससे हमें इसे देखना पड़ेगा ट्रांसफॉर्मेशन की जरूरत है या नहीं। तो हमें ये दे रखा है, सरफेस दे रखा है x square plus y square equals to two z and z equals to two. तो सरफेस क्या हो जाएगी, सरफेस अगर मैं जेड इक्वल्स टू टू लगा दूँ इस पर, सरफेस क्या हो जाएगी, तो x square plus y square equals to two का square and z equals to two. ठीक है, तो ये क्या बन गया, एक सर्किल बन गया, एक ये जेड इक्वल्स टू टू का प्लेन बन गया। तो अगर ये सर्किल है तो मैं इसे सोल्व करना चाह रहा हूँ, तो हम क्या करेंगे, जब सर्किल क्या बनता है पोलर कोऑर्डिनेट में चेंज कर दो, x equals to r cos theta, r की वैल्यू हो गई टू कोस थीटा। ठीक है, सर्किल पे वेरी कर रहे हैं तो थीटा जीरो से लेकर टू पाई तक वेरी करेगा। हमें क्या क्या चाहिए, एक्स चाहिए और डी एक्स चाहिए, तो एक्स लिया हमने, डी एक्स लिया, ऐसे ही सारे निकाल चले आएंगे। टू कोस का हो जाएगा minus sine theta d theta, ऐसे ही वाई इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, आर साइन थीटा लेते हैं, और डी वाई क्या हो जाएगा, टू साइन का होता है कोस थीटा डी थीटा, ठीक है। जेड इक्वल्स टू टू दे रखा, डी जेड कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन। थीटा जो हम होगा हमारा पूरा सर्किल है, जीरो से लेके टू पाई तक वेरी करेगा। ये सारी वैल्यू उठा के कहाँ रख देनी है इसमें, तो एफ डॉट डी एल कितना आ जाएगा हमारा, यहाँ पे लगाओ थ्री, वाई की जगह कितना है टू साइन थीटा, और डी एक्स की जगह कितना है, डी एक्स की जगह लगाओ minus two sine theta d theta, theta की वैल्यू जीरो से लेकर टू पाई है। नेक्स्ट एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी है two cos theta into Z, Z की जगह टू और डी वाई की जगह डी वाई की है two into two cos theta d theta. देखो डी जेड जीरो है, डी जेड जीरो लगाए तो ये पूरा जीरो ही हो जाएगा, ठीक है। बस इसे सॉल्व कर दो। अब कितना हो जाएगा ये, जीरो से टू पाई, ये हो जाएगा six twelve minus twelve sine square theta, मैं डी थीटा कॉमन ले ले रहा हूँ, और ये कितना हो जाएगा दो दूनी चार दूनी आठ cos square theta, d theta को मैंने बाहर लिख लिया, जीरो से टू पाई, इसको थोड़ा सॉल्व कर लो। इसको कैसे लिख सकता हूँ मैं, four sine square theta minus eight cos square theta, sorry eight sine square theta, इसको ट्वेल्व को एट और फोर करके स-, कर लिख, लिख लिया मैंने, eight cos square theta d theta. यहाँ से देखो जीरो से two pi minus four sine square theta को क्या लिख सकता हूँ मैं, one minus cos two theta upon two, यहाँ से माइ-, माइनस एट कॉमन ले लो, कितना बचेगा sine square theta plus cos square theta, इस सा-, इस सबको ब्रैकेट में, ठीक है, डी थीटा, टू से ये टू टाइम्स कैंसिल है ना, माइनस टू के अंदर मल्टीप्लाई कर दो, minus two plus two cos two theta, sine square theta plus cos square theta होता है वन, ये हो जाएगा डी थीटा जीरो से टू पाई, ये कितना हो जाएगा माइनस टेन, ठीक है, minus ten plus two cos two theta d theta, इतना आ गया। बस अब इसे इंटीग्रेट कर दो, minus ten theta two cos, cos का हो जाएगा sine two theta upon two, zero से लेके टू पाई, लिमिट लगा दो इसकी, कितना हो जाएगा ये minus ten into two pi, two से ये two cancel, sine four pi, zero लगाया तो ये वाला जीरो, और ये लगाया साइन जीरो, ये भी जीरो, ठीक है, साइन फोर पाई भी जीरो, टेन इंटू टू कितना हो जाएगा ये माइनस का ट्वेंटी पाई। ये क्या करना था, मैं वेरीफाइड करना था, ठीक है। तो यही हमें माइनस ट्वेंटी पाई इसको क्या करना था, वेरीफाई करना था Stokes Theorem से, देखो आ चुका है।
तो इस वीडियो में इतना ही, और thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।